Hello everyone, welcome back to my mini blog. आज मैं आपको बाली में ऑन Arrival Visa के बारे में जानकारी देने जा रही हूँ, because मैं लास्ट मंथ ही बाली होके आई हूँ। यहाँ पे सबसे पहले हमें ऑन Arrival Visa के लिए पेमेंट करना होता है, जो कि आप ऑनलाइन भी वीज़ा ले सकते हैं और पेमेंट कर सकते हैं, बट हमें प्राइस में काफ़ी डिफरेंस दिख रहा था तो हमने भी वहाँ ऑन Arrival Visa ही लिया था। ये देखिए काफ़ी बड़ी क्यू है यहाँ पे ऑन Arrival Visa के पेमेंट के लिए। यहाँ पे हर कंट्री का अलग-अलग प्राइस है और उसके अकॉर्डिंग हमें यहाँ पे पेमेंट करना है। इसके बाद हम लोग इमिग्रेशन डिपार्टमेंट में गए थे, जहाँ पे हमें थर्टी डेज़ का वीज़ा ग्रांट हो गया था, जो कि एक्सटेंडेबल था। इंश्योरेंस की बात अगर मैं कर लूँ तो ये कंपलसरी नहीं है, अगर आप चाहें तो इंश्योरेंस ले सकते हैं या फिर इसे अवॉइड कर सकते हैं। हमने इंश्योरेंस नहीं लिया था। इसके बाद हम लोग कस्टम्स में गए थे, वहाँ पे क्यूआर कोड हमें जनरेट करना होता है, या तो आप इसे ऑनलाइन जनरेट कर लें या एयरपोर्ट पहुँचने के बाद। ऑनलाइन करेंगे तो आपका टाइम काफ़ी सेव होगा। आ, उसकी लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी। चलिए मिलती हूँ मैं अपने आने वाले ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय।